बहुत सारे लोगों से हमने ये सुना होगा कि हमें positive attitude डेवलप करना चाहिए हमें हमेशा positive vibrations, positive energy create करनी चाहिए हमें हमेशा positive रहना चाहिए ये सारी बाते हम सुनते रहते हैं पर क्या आपने कभी सोचा है या आपने सोचा भी होगा पर शायद आपसर में ही मिला होगा कि positive attitude develop करने का सबसे आसान तरीका मौन सा है तो आज मैं आपको पताने वाही हूँ positive attitude develop करने का एक बड़ा सा rule जो बहुत ही easy है हर कोई कर सकता है और वो है develop the attitude of gratitude yes gratitude means whatever you are having or whatever you own you must be thankful for them क्योंकि हमारा human nature है कि हम लोग complaints करने में बहुत आगे है मेरे पास बड़ा बंगला नहीं है उसके पास को कितना बड़ा बंगला है मेरे पास तो एकनी छोटी गाड़ी है मेरे पास branded clothes नहीं है हम हमेशा ये चीजों के बार में complain करते रहते हैं पर कभी हमने ये सोचा है कि हमारे पास at least रहने को घोटो है at least हमारे पास गुणने के लिए धाड़ी तो है at least हमारे पास रहने को खपड़े तो है बहुत सारे से लोग है जिनके पास ये भी नहीं है तो हमारे पास जो सारी चीजे मिली है हमें क्यों ना हम उसको उसके लिए thankful हो law of attraction ये कहता है कि जो भी चीज हम बार बार सोचते रहते हैं दुबारा दुबारा सोचते ही रहते हैं हम वोही सिचुएशन हमारी लाइफ में प्रिएट करते हैं वोही सारी चीजे हमें हमारे लाइफ में मिलती है इस लाइक बॉम्रैक जो चीज हम युनिवर्स के पास थो करेंगे या युनिवर्स को भेजेंगे जो वाइब्रेशन या जो एनर्जी हम युनिवर्स को देंगे वही सारी चीजे universe हमें वापस डबल करके देगा yes, तो क्यो ना हम अपने फाइदे के लिए ग्राटिटुड को यूज करें yes, तो ग्राटिटुड कैसे हम डेवलफ कर सकते हैं, ग्राटिटुड प्रैक्टिस कर सकते हैं उसके हिए मैं आसान तरिका उपको बताती हूँ आव एक पैनल पेपर लिचे उसमें दस ऐसे चीजों के बारे में लिखें जो आपको जिसके लिए आप बहुत खुश हो आप बहुत कुश हो कि आपके ऊपके पास मो है वो आपके बचे हो सकते हैं, आपके फैमिली मेबर सो हैं आपके पाउस, आपका बिसनेस, आपका एजुकेशन लेवल, आपके कपडे, आपका घर... वौधेवर वाटेवर, वाटेवर सोचनी है कि आप उसके लिए कितना thankful हो आप साथ दिनों के लिए ये gratitude practice आप करिये आपती लाइफ में बहुत चीज आएगा और मिलते हैं इसी के साथ मैं ख्लुपा में अपको मिलूगी नेक्स वीडियो में और अगर आपको ये सारे इंफर्मेशन बहुत अच्छी लगी हो तो आप उसको लाइफ शेयरे और मेरी यूट्यूब चैनल प्रूपास्पेश को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन दबाना मत बूल जाहिएग तो आपको नोटिफिकेशन भी मिलते रहेंगे और ये वीडियो को अपने जो सारे फैमिली मेंबर्स है जो आपके फ्रेंड्स है जिसके आप केर करते हो उनको भी बोले कि ये वीडियो देखे और ताकि वो भी अपनी लाइफ में ग्रैटिजीट प्रैक्टिस करें और आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल थें बाई पारत।